Hello student, now today we are going to start pleiotropy. Okay, इसके पहले तक हम लोग ने क्या देखा था? मल्टीपल अलील देखा था हम लोग ने, कोडोमिनेंस, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, वो सब चीज़ें हम लोग ने देखी थी, डोमिनेंट, रिसेसिव, ठीक है। नाउ आज हम लोग देखेंगे एक नया टर्म, बिकॉज हम लोग क्या देख रहे हैं, मेंडल के एक्सेप्शन देख रहे हैं जो MENDEL'S के रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं जेनेटिक्स में। तो प्लेयोट्रॉपी क्या होता है? नॉर्मली हम लोग ने इसके पहले देखा था कि एक अलील है एंड वो एक कैरेक्टर, एक अलील एक कैरेक्टर को कंट्रोल करता है। ओके, एक कैरेक्टर को कंट्रोल करता है। बट प्लेयोट्रॉपी में होता है allele means gene. Okay, allele का मतलब क्या होता है? Gene, segment of gene. Okay, but pleiotropy में क्या होता है कि सिंगल जीन, जो जीन है, जो अलील है, वो मल्टीपल ट्रेट को कंट्रोल करता है। वो क्या करता है? मल्टीपल ट्रेट को, मतलब एक से ज़्यादा ट्रेट को वो कंट्रोल करता है। जो कंट्रोल करने वाला जीन होता है, that gene is called as a pleiotropy gene. ठीक है, चलो देखो यहाँ पे जैसे एक क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम के ऊपर आपका एक सिंगल जीन, ये आपका जीन है, बट ये मल्टीपल ट्रेट, जैसे trait A, trait B, trait C, ये तीन अलग-अलग ट्रेट को क्या कर रहा है, वो कंट्रोल कर रहा है। जैसे कोई एक पर्टिकुलर पर्सन है, वो किसी ऑफिस में, ऑफिस में वो जॉब करता है, ठीक है, वहाँ पे वो एज अ उसका रोल होता है, एज अ एम्प्लॉय उसका रोल होता है। वो घर में रहेगा होम, तो वहाँ पे उसका रोल डिफरेंट होगा, एंड वो अपने फ्रेंड सर्कल में होगा तो उसका रोल अलग होगा। मतलब पर्सन एक ही है, पर्सन एक ही है, बट उसका अलग-अलग प्लेस पे अलग-अलग उसका कैरेक्टर होता है। तो वैसे ही एक पर्टिकुलर सिंगल जीन है एंड उस जीन के मल्टीपल ट्रेट होते हैं, मल्टीपल फंक्शन होते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्लेयोट्रॉपिक जीन बोलते हैं। चलो आगे देखते हैं इसका डेफिनेशन क्या है। The phenomena where a gene affect several different trait, मतलब अलग-अलग ट्रेट पे के ऊपर वो इफेक्ट करता है, ठीक है। If a gene is control the expression, because क्या होता है कि जीन जो होता है वही क्या करता है, कंट्रोल करता है, एक्सप्रेशन को कंट्रोल करता है।
एक्सप्रेशन को कंट्रोल करता है, ठीक है, of many trait. Selection at that gene will affect those many trait. वो देन उसके ऊपर वो क्या करता है, वो कंट्रोल करता है एंड देन अफेक्ट भी करेगा। कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं? Selection at a gene due to the importance of evolution of one trait could affect many other trait that are affected by the, by that gene. मतलब जब आप देखते हो, जब इवोल्यूशन होता है, इवोल्यूशन के टाइम पे क्या होता है कि एक ट्रेट का, एक जीन का इफेक्ट दूसरे जीन के ऊपर होता है, ठीक है। नाउ लाइक एग्जाम्पल हम लोग ने इसके पहले देखा था, जैसे हम लोग ने देखा था कैपिटल टी कैपिटल टी, तो ये दोनों टॉल के लिए था, ये आपका स्मॉल टी स्मॉल टी दोनों डॉर्फ के लिए था, तो ये टी आता है एंड ये टी आता है, सॉरी स्मॉल टी है तो कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक है, एंड देन ये अगेन आपका टॉल बन जाता है, है ना। ये चीज़ें हम लोग ने देखी थी। अब आपको यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग पैलियोट्रॉपिक जीन देख रहे हैं। तो अगर आपको देखा जाए तो यहाँ पे आपको कैपिटल बी कैपिटल बी है, यहाँ पे स्मॉल बी स्मॉल बी है, तो यहाँ पे जो बी जीन है, बी अलील है, वो साइज क्या है, बिग है, साइज एंड शेप, ओके, ये दो चीजों को एक ही अलील, एक ही जीन कंट्रोल कर रहा है। तो ये क्या हो गया आपका, पैलियोट्रॉपी हो गया। स्मॉल एंड रिंकल, स्मॉल है एक कैरेक्टर, दूसरा कैरेक्टर ये है, बट इसको कंट्रोल कौन कर रहा है, स्मॉल बी जीन कंट्रोल कर रहा है। तो अब यहाँ पे गैमेट का फॉर्मेशन होगा because they are homozygous form. ये भी आपका होमोजाइगस है, तो ये क्या करता है आपका, कंट्रोल कर रहा है। किसको कंट्रोल कर रहा है, ओके। देन आपको यहाँ पे B, capital B and small B ये बना। देन इसका क्रॉसिंग किया, जब हम लोग ने इसका एफ टू जनरेशन बनाया, क्रॉसिंग करेंगे हम इसका, सेल्फिंग करते हैं, तो यहाँ पे इसका दो गैमेट बनता है, इसके दो गैमेट बनते हैं, ठीक है। क्रॉसिंग किया तो ये आपका तो बिग राउंड है, ये आपका स्मॉल रिंकल्ड है, बट ये क्या है आपका इंटरमीडिएट साइज राउंड। अब आपको यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है कि यहाँ पे जो बी जीन था, बी जीन ये जो है साइज के लिए डोमिनेंट है, समझ में आया? साइज के लिए डोमिनेंट है, बट किसके लिए? शेप के लिए वो क्या है? इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। क्या है वो? Incomplete, incomplete dominance. Why and how? क्योंकि देख रहे हो आपको यहाँ पे आपको साइज जो है उसका, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे शेप है, शेप के लिए डोमिनेंट है और साइज के लिए जो है वो इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये सीड जो होता है राउंड बन रहा है, राउंड का फॉर्मेशन हो रहा है, तो कैपिटल बी जो है वो डोमिनेंट हो गया, स्मॉल बी रेसेसिव हो गया, बट शेप क्या बन रहा है इसका? राउंड शेप बन रहा है, शेप इसका राउंड बन रहा है, बट साइज कितना बन रहा है इसका? साइज इसका इंटरमीडिएट, ना तो वो स्मॉल बन रहा है ना तो वो बिग बन रहा है, ना तो वो स्मॉल बन रहा है ना तो बिग बन रहा है। इसका मतलब है वो इंटरमीडिएट, मतलब वो कंप्लीटली डोमिनेंट नहीं है, मतलब पूरा का पूरा बिग नहीं है और पूरा का पूरा स्मॉल नहीं है, मतलब वो इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। ठीक है, यहाँ पे कोडोमिनेंस का एग्जाम्पल आएगा ही नहीं। तो ये आपका पेलियोट्रॉपी का एग्जाम्पल है। चलो अब हम देखते हैं आपके NCERT में क्या लिखा है। Occasionally a single gene, gene product may produce more than one effect, more than one effect, मतलब एक, एक इफेक्ट से ज़्यादा इफेक्ट दे रहा है। ठीक है, for example starch synthesis in pea seed is controlled by one gene. एक जीन है उस, and it has a two allele, capital B and B. Starch synthesis होता है जब capital B, capital B, capital B होगा तो स्टार्च सिंथेसिस होगा, स्टार्च बनेगा। ठीक है, starch is synthesize effectively by BB homozygote, homozygous form रहेगा, and therefore large starch grain are produce. ये रहेगा तो लार्ज स्टार्च ग्रेन का फॉर्मेशन होगा। In contrast BB homozygous, small b small b have a lesser efficiency in starch synthesis, और स्मॉल बी स्मॉल बी रहेगा तो इसमें क्या होगा, लेसर एफिशिएंसी होगी स्टार्च प्रोड्यूस करने की। ठीक है, After maturation of the seed, BB, capital B, capital B seed are round and small b, small b seed are wrinkled. Capital B, capital B, small b, small b. हम लोग ने जो डायग्राम देखा है, ये डायग्राम जो देखा है हम लोग ने, यही इसका एग्जाम्पल है। क्योंकि राउंड, राउंड शेप का फॉर्मेशन कब होता है? जब स्टार्च का फॉर्मेशन होगा। स्टार्च से का हम लोगों ने जेनेटिक मटेरियल देखा था, आर डोमिनेंट, आर जीन और स्मॉल आर जीन का हम लोगों ने कॉम्बिनेशन न्यूक्लियोटाइड हम लोग ने देखा था ना लास्ट लेक्चर में, है ना। बिकॉज ऑफ स्टार्च वो राउंड शेप में फॉर्मेशन होता है, तो वही आपको यहाँ पे एक्सप्लेनेशन है। Capital B capital B round shape में है, क्यों है? बिकॉज ऑफ स्टार्च ग्रेन, ठीक है। ये क्या है? रिंकल्ड है, बिकॉज यहाँ पे क्या हो रहा है, वो एंजाइम प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, इसलिए ये रिंकल शेप में। हेट्रोजाइगस प्रोड्यूस राउंड सीड, अभी हेट्रोजाइगस फॉर्म में है, capital B small B, seed तो आपका राउंड होगा क्योंकि राउंड जो है वो डोमिनेंट है किस पे? रिंकल्ड में, ठीक है। रिंकल्ड पे क्या है? डोमिनेंट है। And so capital B seem to be the dominant allele, but the starch grain produce are of intermediate size in BB, capital B small b seed. But starch grain का जो फॉर्मेशन हो रहा है वो क्या होगा? ना तो एकदम कम होगा ना तो एकदम ज़्यादा होगा, वो क्या होगा? इंटरमीडिएट होगा। And then because of that, so if the starch grain size is considered as the phenotype, then the from this angle the allele show incomplete dominance. मैंने आपको बताया था ना, इनकम्प्लीट डोमिनेंस होगा। समझ में आया? चलो आगे देखते हैं हम लोग। Therefore dominance is not an autonomous, ये ऑटोनोमस फीचर्स नहीं होता है। Features, feature of a gene और the product that it has a information for. मतलब जीन जो होता है, जीन के अंदर क्या होता है? इंफॉर्मेशन होता है, इंफॉर्मेशन ऑफ द प्रोडक्ट। मतलब वो जो भी प्रोडक्ट बनने वाला है, जो भी प्रोडक्ट है, उसका जो इंफॉर्मेशन है वो कहाँ पे होता है? आपके जीन में प्रेजेंट होता है। बॉडी के कोई भी पार्ट होने दो, वो फॉर्मेशन कैसे होगा, उस, वो सब चीज़ें जो होती हैं आपके जेनेटिक मटेरियल में, आपके जीन में लिखा हुआ रहता है, ठीक है।
It depend as much on the gene product and the production of a particular phenotype from this product as it does on, on the particular phenotype that we choose to examine. In case more than one phenotype is influenced by the same gene, मतलब one phenotypes, more than one phenotype is influenced by the same gene. ए-, एक जीन है, ये क्या कर रहा है, अलग-अलग फिनोटाइप, फिनोटाइप वन, फिनोटाइप टू, ये एक ही जीन अलग-अलग फिनोटाइप्स दे रहा है, जै-, जैसे आपको यहाँ पे दिया था कैपिटल बी कैपिटल बी, एक फिनोटाइप इसका है राउंड और एक इसका है बिग, दो फिनोटाइप दे रहा है। ओके, तो ये जो होता है आपका पैलियोट्रॉपी होता है। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं पैलियोट्रॉपी जीन। समझ में आया? चलो उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, next part is a lethal allele. Next part is a lethal allele. ठीक है, लीथल अलील क्या होता है? Lethal means harmful. Okay, lethal मतलब हार्मफुल, अलील का मतलब होता है allele is like a gene. Okay, तो ये समझने के पहले now we are going to first know that what is a gene, essential gene, non essential gene and then lethal gene पे जाएँगे हम लोग। Essential gene are those that are absolutely required for survival, मतलब सर्वाइवल के लिए जो एक्चुअल जेनेटिक मटेरियल होता है, जो एक नॉर्मल पर्सन के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल होता है, because, because of that हमारी बॉडी का फॉर्मेशन होता है एंड हमको सर्वाइव करने के लिए वो जीन का रिक्वायरमेंट होता है, है तो वो क्या होता है आपका essential gene. The absence of their protein, अब वो जो एसेंशियल जीन है, जीन से क्या होता है आपका प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है, जीन से क्या होता है प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है, because DNA to mRNA, mRNA to protein बनता है। अगर वहाँ पे प्रोटीन एब्सेंट है, प्रोटीन नहीं बन रहा है, तो वो जीन क्या करेगा, lead to a lethal phenotype, and उसकी वजह से क्या होगा, लीथल फिनोटाइप का फॉर्मेशन होगा।
ओके, नाउ देखते हैं। It is estimate that about one third of all gene are essential for survival. मतलब आपको वन थर्ड जीन जो है वो चाहिए आपका एसेंशियल जीन होना चाहिए आपको सर्वाइवल के लिए। Non essential gene are those not absolutely required for survival, मतलब सर्वाइवल के लिए ज़रूरत नहीं है, मतलब वो रहे ना रहे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, उससे आपके सर्वाइवल के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो that one is called as a non essential gene. ठीक है, लीथल अलील, अब हम आते हैं लीथल अलील पे। Lethal allele is one that has the potential to cause the death of an organism. ये लाइन आपको याद रखना है, potential to cause the death of an organism. This allele are typically the result of, this allele are typically the result of mutation in essential gene. मतलब जो आपका एसेंशियल जीन है उस एसेंशियल जीन के अंदर जब म्यूटेशन होता है एंड म्यूटेशन होके होने के बाद वो क्या होता है, वो आपका लीथल बन जाता है, लीथल जीन बन जाता है। मतलब आपके जेनेटिक मटेरियल में, क्योंकि lethal allele is responsible for death, यहां पे लिखा है ना, potential to cause the death of an organism, मतलब उसके अंदर ये इतनी पोटेंशियल होती है कि ऑर्गेनिज्म का डेथ हो जाए। एंड सर्वाइवल के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, एसेंशियल जीन। तो अगर एसेंशियल जीन में म्यूटेशन हो जाता है, एसेंशियल जीन में, एसेंशियल जीन है आपका, एसेंशियल जीन में जब म्यूटेशन होता है तो वो क्या बन जाता है आपका, लीथल जीन बोल सकते हो आप, लीथल जीन या lethal allele. Okay, usually recessive, usually recessive but can be dominant, मतलब ये आपका रेसेसिव भी यूजुअली आपका रेसेसिव होता है, क्योंकि एसेंशियल जीन में म्यूटेशन, जब भी म्यूटेशन होता है, म्यूटेशन होने के बाद ही क्या होता है, हम लोग ने देखा था म्यूटेशन के बाद ही रेसेसिव जीन बनता है। हम लोग ने देखा था ना लास्ट टाइम लेक्चर में, capital R and small R का जेनेटिक मटेरियल देखा था, इसमें म्यूटेशन होता है तो ये बनता है, बट कैन बी डोमिनेंट, वो डोमिनेंट भी हो सकता है। जैसे एग्जाम्पल है आपको रेसेसिव लीथल जीन का, मैंने आपको एक एग्जाम, एग्जाम्पल दिया है, ठीक है। एक वाइल्ड माइस है, वाइल्ड माइस है, ग्रे कलर उसका फर है, ग्रे कलर का फर है इसके ऊपर, कॉम्बिनेशन क्या है, small Y small Y, okay. Yellow colour fur है, यहाँ पे कैपिटल वाई स्मॉल वाई दिख रहा है आपको। ये क्या है आपका? येलो कलर फर है, वाई अलील, ये अलील। ये जो है आपका, अगर आप देखोगे यहाँ पे आपका स्मॉल वाई है, स्मॉल वाई है तो ग्रे कलर बना, मतलब स्मॉल वाई जो था वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल था? Grey colour. ओके, ये क्या है आपका? रेसेसिव है। ओके, ये रेसेसिव है, बट यहाँ पे कैपिटल वाई, कैपिटल वाई आया, स्मॉल वाई है, बट क्या बन गया? येलो कलर। मतलब ये कैपिटल वाई क्या है आपका? डोमिनेंट है। ठीक है, डोमिनेंट है, dominant for the fur colour and recessive for the lethal characteristic. अगर आप देखोगे दोनों माइस के अंदर कोई भी लीथल कैरेक्टर नहीं है, दोनों सर्वाइव कर रहे हैं, ग्रे कलर भी सर्वाइव कर रहा है, येलो कलर माइस भी सर्वाइव कर रहा है। तो ये लीथल कैरेक्टरिस्टिक क्या है, तब इसके बारे में हम लोग आगे देखते हैं। चलो मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेनेशन एक देता हूं, इसको हम लोग वन सेकेंड, ओके, कौन सा कलर है, कौन, ओके वन सेकेंड, मैं इसको स्मॉल, ओके, ये क्या है आपका? ग्रे कलर है, ग्रे कलर फर है, और ये क्या है? येलो कलर है। ये अगाउटी है, इसको बोलते हैं अगाउटी बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पे कितने टाइप के आपके गैमेट बनेगा? एक टाइप का, वन, कौन सा? स्मॉल वाई। यहाँ पे कितने टाइप के बनेंगे? एक हेट्रोजाइगस है, क्या होगा? Two raise to one, two raise to one, तो कितने? टू। एक आपका कैपिटल वाई, एक आपका स्मॉल वाई। ठीक है, अब कॉम्बिनेशन देखो, कैपिटल वाई स्मॉल वाई, ठीक है, उसके बाद आपका ये बन गया, Small Y, small Y, okay. तो ये क्या है आपका, ये अगाउटी है क्योंकि रिसेसिव फॉर्म में है। ओके, ये क्या है आपका, येलो है। यहां पे लीथल एक्सप्रेशन नहीं आएगा, लीथल एक्सप्रेशन यहां पे नहीं आ रहा है, बट आगे हम देखते हैं। अब यहां पे आपको समझ में आएगा, येलो है यहां पे। चलो अब ये हो गया। तो अभी हम क्या करते हैं, दो येलो वाले को लेते हैं। यहां पे जो डोमिनेंट था उसने अपना डोमिनेंट कैरेक्टर दिखाया, जो डोमिनेंट था उसने अपना डोमिनेंट कैरेक्टर दिखा दिया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि हम एक capital Y small Y, capital Y small Y, sorry small Y, ठीक है। हम लोग यहाँ पे ये दोनों क्या हैं, दोनों येलो हैं, ठीक है। दो गैमेट बन गए इसके, ठीक है। क्रॉसिंग करेंगे हम, हो गया। Small Y, स्मॉल वाई स्मॉल वाई, इसके साथ स्मॉल वाई। अब आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको एक्चुअल समझ में आएगा। ये क्या है, येलो कलर है, ये भी येलो कलर है एंड सर्वाइव कर रहा है, ये भी येलो है, ये सर्वाइव कर रहा है। ये क्या है, अगाउटी है, अगाउटी है, ग्रे फर है, बट ये क्या है, लिथल है एंड इसका क्या हो जाएगा, डेथ हो जाएगा। मतलब वाई जीन जो है, वाई जीन था वो डोमिनेंट था किसके लिए, कलर के लिए, बट जैसे ही उसके साथ कैपिटल वाई, दूसरा कैपिटल वाई आया, वो क्या हो गया, लीथल हो गया। मतलब लीथल के लिए वो क्या है, जब तक उसको कैपिटल वाई नहीं मिला था, जब तक उसको कैपिटल वाई नहीं मिला था तब तक वो लीथल नहीं था, लेकिन जैसे ही उसको कैपिटल वाई मिला वैसे ही वो क्या हो गया, लीथल हो गया। मतलब लीथल के लिए वो क्या है, रेसेसिव है। लीथल के लिए क्या है, वो रेसेसिव है। सेम एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे दिया है। येलो, दो येलो है, गैमेट का फॉर्मेशन हुआ, ये गैमेट का फॉर्मेशन हुआ, then capital Y small Y, ठीक है, आफ्टर फर्टिलाइजेशन एक आपका ये आया, दो आपके ये रहेंगे, येलो रहेंगे, और एक वन फोर्थ क्या रहेगा, नॉन येलो रहेगा। ठीक है, देखते हैं क्या लिखा है। Cause death at an early age of development, usually before और शॉर्टली आफ्टर बर्थ, डेथ होता ही है। So some genotypes are appear among progeny, progeny में जीनोटाइप प्रेजेंट होता है। रिसेसिव में क्या होता है, रिसेसिव जीन जो लीथल होता है उसमें need to be homozygous to be lethal, मतलब जब तक वो होमोजाइगस फॉर्म में नहीं आएगा तब तक वो लीथल नहीं होगा। Heterozygote will have different phenotypes, heterozygous जो रहेगा उसका फिनोटाइप डिफरेंट होगा। बट जब डोमिनेंट लीथल होता है, lethal in both homozygote and heterozygote, ये होमोजाइगस एंड हेट्रोजाइगस दोनों में होता है। ठीक है, तो समझ में आया आपको लीथल जीन समझ में आया? ओके, इसके बाद जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका जीन इंटरेक्शन। जीन इंटरेक्शन जो होता है वो एक्चुअली पैलियोट्रॉपी का उल्टा होता है। जो पैलियोट्रॉपी का कॉन्सेप्ट है, पैलियोट्रॉपी के कॉन्सेप्ट का उल्टा है, होता है। पैलियोट्रॉपी में क्या था कि एक जीन जो होता है, one gene is responsible for multiple character, है ना। यहाँ पे है multiple gene is responsible for one character, multiple gene is responsible for one character, मतलब एक कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, मल्टीपल जीन रिस्पॉन्सिबल होता है। ओके, समझ में आया? चलो देखते हैं। Gene interaction occurs when two or more different gene influence the outcome of single trait. मतलब सिंगल कैरेक्टर के लिए two or more different gene, more than two gene responsible होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं जीन इंटरेक्शन। इंटरेक्शन मतलब एक जीन है, दो जीन है, तीन जीन है, ये तीनों मिलके क्या कर रहे हैं, इंटरेक्शन कर रहे हैं, एक दूसरे के इंटरेक्शन से क्या कर रहे हैं, एक ट्रेट को पैदा कर रहे हैं, एक ट्रेट को क्या कर रहे हैं, पैदा कर रहे हैं, एक कैरेक्टर को बना रहे हैं। मतलब जैसे होता है ना कि कोई कार है एंड ऑटोमोबाइल इंजीनियर है, बहुत सारे इंजीनियर मिलके वो पर्टिकुलर एक कार को बनाते हैं, तो बहुत सारे इंजीनियर मिलके एक कार को बना रहे हैं, मतलब एक कैरेक्टर को बना रहे हैं। इसको हम लोग पॉलीजेनिक भी बोलते हैं। आगे देखेंगे, इंटरेक्शन बिटवीन अलीलिक और non allelic gene of the same genotype in the production of particular phenotypic character. जैसे ये आपका क्रोमोसोम है, ये दूसरा क्रोमोसोम है, यहाँ पे अलील है, ये अलील है, ये अलीलिक जीन है, ये अलीलिक जीन है, ये नॉन अलीलिक जीन है, बट दोनों के कॉम्बिनेशन से ही फिनोटिपिक कैरेक्टर आएगा, दोनों के कॉम्बिनेशन से ही ट्रेट का फॉर्मेशन होगा। समझ में आया? दोनों के कॉम्बिनेशन से ही ट्रेट का फॉर्मेशन होगा। अब जीन इंटरेक्शन में जो होता है, आपको उसमें एक पार्ट है, उसको बोलते हैं कोलैबोरेशन। कोलैबोरेशन, कोलैबोरेशन का मतलब है क्या? कोलैबोरेशन मतलब किसी के साथ हम कोलैबोरेट करते हैं। कोलैबोरेशन में पार्टनरशिप, क्या बोलते हैं उसको? पार्टनरशिप बोलते हैं। हम लोग ने अभी तक क्या देखा था कि एक जीन आपका डोमिनेंट होता है, एक आपका रिसेसिव होता है, ओके, ऐसे देखा था, या उसके बाद हम लोगों ने इनकम्प्लीट या कोडोमिनेंस देखा था। अब यहाँ पे हम लोग जीन का कोलैबोरेशन देखेंगे। जीन का कोलैबोरेशन कैसे होता है। Example comb shape in chickens. Comb shape मतलब होता है इसके ऊपर जो होता है ऐसे कलगी, इसको हम लोग बोलते हैं कलगी। इंडिया में इसको कलगी बोलते हैं, ऊपर होता है हेड पे, ठीक है, जब capital R, capital R is responsible for rose comb, ऐसे दिखता है, इसको रोज कॉम बोलते हैं। Small R is responsible for single comb, single comb ऐसे सिंगल कॉम रहेगा। Capital P is responsible for P comb, ये, and small P is responsible for single comb, single comb रहेगा, ये सिंगल है। अब आपको एक चीज समझ में आया कि यहां पे कितने कैरेक्टर हैं, थ्री, सिंगल है, ठीक है, उसके बाद आपका रोज है, उसके बाद पी, ठीक है। अब इमेजिन करो, इमेजिन करो, इमेजिन करो कैपिटल आर कैपिटल आर होगा तो क्या होगा, रोज होगा। इसके साथ में, इसके साथ में मैंने स्मॉल पी स्मॉल पी लिया तो क्या होगा, ये स्मॉल पी रोज जो है वो डोमिनेंट है आर पे, रोज डोमि और पी डोमिनेंट है, कैपिटल पी डोमिनेंट है सिंगल पे, मतलब सिंगल जो है वो क्या है आपका रिसेसिव है, सिंगल क्या है रिसेसिव है, तो आर यहाँ पे डोमिनेंट है, स्मॉल पी क्या है रिसेसिव है। इमेजिन करो स्मॉल आर और कैपिटल पी, यहां पे क्या होगा, यहां पे पी डोमिनेंट है, इसके ऊपर कैरेक्टर एक ही कैरेक्टर है, एक ही कैरेक्टर है, बट उस कैरेक्टर, कैरेक्टर क्या है, कैरेक्टर क्या है, कॉम्ब, चिकन का कॉम्ब कैसे बनता है उसके लिए दो जीन रिस्पॉन्सिबल हैं, एक तो small R small R, capital P capital P. तो यहां पे डोमिनेंट क्या है, पी है, तो ये क्या होगा, पी होगा। बट थर्ड टाइप होता, फोर्थ टाइप होता है जब कोलैबोरेशन होगा, कैपिटल आर और कैपिटल पी, जब ये ये कॉम्बिनेशन आएगा तो तब क्या बनता है आपका? वॉलनट बनता है। वॉलनट ऐसे एक छोटा सा कॉम्ब होता है इसके ऊपर, समझ में आया? ये एक छोटा सा कॉम्ब होता है कोलेब्रेशन, ठीक है। तो ये कैप, ये क्या है आपका? वॉलनट है। ये आपका क्या है? वॉलनट है, ठीक है। देखो ये ऐसे दिखता है, सिंगल कैसे दिखता है? रोज ऐसे दिखेगा, पी ऐसे दिखेगा, वॉलनट ऐसे दिखेगा, सिंगल ऐसे दिखेगा। चलो अब हम लोग ना यहाँ पे डिटेल्स में अच्छे से, हम I know इसके पहले वाला चार्ट आपको नहीं समझ में आया, बट हम यहाँ पे अभी चार्ट को अच्छे से समझेंगे, ठीक है। हम लोग क्रॉसिंग ओवर जो है अच्छे से समझेंगे, ठीक है। वन सेकेंड, ओके नाउ चलो हम लोग हम लोग ना थोड़ा सा इसको ना डिटेल्स में देखते हैं, फिर आपको समझ में आएगा, ठीक है। आर फॉर, अभी कैपिटल आर है, हम लोग पहले यहाँ पे लिख लेते हैं। कैपिटल आर किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? रोज के लिए। स्मॉल are किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? सिंगल के लिए, ठीक है। और कैपिटल पी, पी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, स्मॉल पी सिंगल के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। ये सब, ये चारों जो हैं, चारों जीन जो हैं रिस्पॉन्सिबल किसके लिए हैं? कॉम्ब के शेप के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। यहाँ पे पेयर ऑफ अलील है, ओके, दो अलील है, मतलब एक क्रोमोसोम के ऊपर, एक क्रोमोसोम के ऊपर दो अलील हैं। ये दो अलील रिस्पॉन्सिबल हैं किसके लिए? एक क्रोमोसोम का दो अलील और दूसरे क्रोमोसोम का दो अलील। ये ये चारों जो हैं रिस्पॉन्सिबल किसके लिए हैं? ये चारों रिस्पॉन्सिबल हैं एक कैरेक्टर के लिए, एंड वो कैरेक्टर है कॉम्ब, ठीक है। अब यहाँ पे आर जो है वो डोमिनेंट है किस पे? स्मॉल are पे। पी डोमिनेंट है स्मॉल पी पे, ठीक है। तो अभी हम लोग देखते हैं, हम लोग लेते हैं capital R, capital R, okay, और और क्या लेंगे, small P small P, small R small R, capital P capital P. ठीक है, अब देखो यहाँ पे ये क्या है आपका रोज है, ये क्या है सिंगल है, बट डोमिनेंट कौन सा है, रोज। तो ये क्या होगा, रोज का फॉर्मेशन होगा। ये क्या है आपका सिंगल है, आर क्या है आपका सिंगल है, एंड कैपिटल पी क्या है आपका पी है। ठीक है, अब इसका गैमेट का जब फॉर्मेशन होगा तो दो अलील है, तो आपका गैमेट क्या बनेगा, आर पी गैमेट बना। यहां पे सॉरी ये स्मॉल स्मॉल पी है, small P small R capital P, ये गैमेट बन गया। अब जब एफ वन जनरेशन का फॉर्मेशन होगा तो capital R small R capital P small P. अब यहां पे जब आप देखोगे तो ये कैपिटल आर डोमिनेंट है, कैपिटल पी भी डोमिनेंट है, ये दोनों रिसेसिव है, दोनों सिंगल के लिए। आर रोज के लिए रिस्पॉन्सिबल था, पी, पी जो है वो पी के लिए रिस्पॉन्सिबल था। बट जब दोनों का कोलैबोरेशन होता है, आर और पी का कोलैबोरेशन होता है, तो इससे क्या बनता है, वॉलनट बनता है। क्या बनता है, वॉलनट। तो ये आपका वॉलनट का फॉर्मेशन हो गया। वॉलनट का हम लोग ने डायग्राम देखा था, दिख रहा है आपको। वॉलनट मतलब ऐसे छोटा सा कलगी रहेगा, एकदम छोटा सा। रोज का आपको ऐसे दिखेगा, सिंगल आपको पूरा ऐसे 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 आपको दिखेगा, पी आपको ऐसे दिखेगा, बट वॉलनट जो रहेगा ये आपका ऐसे दिखेगा। ये हाइब्रिड फॉर्म में है। ठीक है, अब चलो ये तो आपका एफ वन जनरेशन हो गया, ये आपका एफ वन जनरेशन हो गया। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं एफ टू जनरेशन में क्या होगा। क्या देखेंगे हम लोग, एफ टू जनरेशन में क्या होता है। ठीक है, तो एफ टू जनरेशन देखने के लिए हम लोग चार्ट में जाते हैं। अभी सेल्फिंग होगा, सेम टाइप की होगा। देखो आपको दिख रहा है, आपको जो मैंने चीजें बताई वही यहाँ पे। ये है आपका रोज कॉम वाला है, ये पी कॉम वाला है। इसको बोलते हैं वेंडेटा बोलते हैं और ब्रह्मा बोलते हैं इसको, ब्रह्मा। पी कॉम वाला जो रहता है उसको ब्रह्मा बोलते हैं। एफ वन जनरेशन में आर है, पी है, तो ये क्या हो गया, वॉलनट। जितने भी एफ वन जनरेशन में बनेंगे सबके सब वॉलनट बनेंगे। ठीक है, अब यहां पे R small R capital P small P. तो दो हेट्रोजाइगस है तो कितने गैमेट बनेंगे, टू रेज टू टू, मतलब फोर, फोर गैमेट का फॉर्मेशन होगा। तो एक गैमेट आपका ये बन गया, ये आपका R small P small R capital P small R small P. Same gamete यहाँ पे capital R capital P capital R small P small R capital P small R small P. ये हो गया आपका आर आर पी पी, मतलब आर भी है पी भी है तो वॉलनट बन गया। R R capital P small P, R भी है पी भी है, कैपिटल आर कैपिटल पी दोनों हैं तो वॉलनट बन गया। यहाँ पे भी कैपिटल आर कैपिटल पी है तो walnut, capital R capital P walnut, walnut, capital R ही ओनली प्रेजेंट है और उसके बाद स्मॉल पी है तो ये इसके ऊपर डोमिनेंट होगा बिकॉज पी जो है वो, वो always P small P and small R is always recessive, ठीक है। तो ये हो गया आपका, यहाँ पे capital R capital P walnut हो गया, आर है स्मॉल पी है तो क्या होगा, रोज होगा। अगेन आर पी वॉलनट हो गया, R P walnut, small R capital P, capital P P plant P के लिए है, ठीक है। अगेन यहाँ पे एक ही आपका कैपिटल पी है बट तो भी वो डोमिनेंट करेगा, पी बनेगा। अगेन यहाँ पे वॉलनट, यहाँ पे आर कैपिटल आर, बाकी सब स्मॉल है तो मतलब सिंगल वाला, बाकी तीनों सिंगल के लिए रिस्पॉन्सिबल है तो ये डोमिनेंट रहेगा रोज। यहाँ पे पी कैपिटल है बाकी सब स्मॉल है तो भी पी बनेगा। अब यहाँ पे तीनों कैपिटल आर, चारों small R small R small P small P मतलब सब हैं, मतलब एंड में आपका ये रिसेसिव बनेगा। तो इसका रेशियो देखोगे nine raise to three raise to three raise to one, but तो भी ये मेंडल का एक्सेप्शन है क्योंकि यहाँ पे कोलेब्रेशन हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है, कोलेब्रेशन, जीन का कोलेब्रेशन हो रहा है, ठीक है, कोलेब्रेशन होने की वजह से हो रहा है। चलो आगे देखें। A particular phenotype is controlled by the complementation of two dominant gene. दो डोमिनेंट जीन थे, capital R and capital P. As a result both the gene are necessary, याद रखना ये word, necessary for the expression of phenotypes. ये दोनों जीन नेसेसरी होते हैं किसके लिए, फिनोटाइप के लिए नेसेसरी होते हैं। वॉलनट तभी बनेगा जब ये दोनों जीन प्रेजेंट रहेंगे, तभी वॉलनट बनेगा, नहीं तो वॉलनट नहीं बनेगा। ओके, अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कॉम्प्लीमेंट्री जीन।
ओके, कॉम्प्लीमेंट्री जीन दिख रहा है आपको। ये सब हम लोग किसमें देख रहे हैं? ये सब हम लोग किसमें देख रहे हैं? हाँ, पॉलीजेनिक में देख रहे हैं, ठीक है। व्हाइट वैरायटी आपका capital C capital C complementary, मतलब जीन एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, ठीक है। व्हाइट वैरायटी दिख रही है आपको, मतलब capital C and capital P दोनों रिस्पॉन्सिबल हैं किसके लिए? व्हाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। ये भी व्हाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल है, मतलब सी रहेगा तो व्हाइट बनेगा, पी रहेगा तो व्हाइट बनेगा। लेकिन और स्मॉल पी जो है वो रिसेसिव है, स्मॉल सी जो है वो रिसेसिव है, ठीक है। तो दोनों व्हाइट के लिए, दोनों अगर यहाँ पे सी है, यहाँ पे पी है, व्हाइट है, बट जब दोनों को मिक्स किया तो जब कैपिटल सी और कैपिटल पी आया तो क्या हो गया, ये पर्पल कलर हो गया। हाउ, कैसे, ठीक है। इसको समझने के लिए पहले हम लोग चार्ट बना लेते हैं, एंड चार्ट बनाने के बाद फिर हम लोग देखेंगे, ठीक है। मतलब ये एक चीज याद रखना, सी और पी दोनों अगर दोनों प्रेजेंट हैं तो पर्पल आएगा, ठीक है, पर्पल कलर आएगा। अगर एक प्रेजेंट है, दोनों में से कोई एक प्रेजेंट है तो क्या होगा आपका, व्हाइट होगा। या ये दोनों में से कोई भी प्रेजेंट नहीं है, सबके सब रेसेसिव हैं तो भी व्हाइट आएगा, ठीक है। देखते हैं पहले इसका हम लोग ने गैमेट बना लिया, यहाँ पे गैमेट बन गया, यहाँ पे चार गैमेट हो गए, कैपिटल सी ये हो गया, ये चार गैमेट बन गए आपके। यहाँ ये क्या बन गया आपका, पर्पल कलर बन गया, सी एंड पी प्रेजेंट है, आपका पर्पल कलर हो गया, सी एंड पी प्रेजेंट है, हो गया purple colour, C and P present है पर्पल कलर, ये भी पर्पल होगा। यहाँ पे ओनली सी प्रेजेंट है इसलिए व्हाइट है। यहाँ पे सी एंड पी दोनों प्रेजेंट है, पर्पल कलर हो गया। यहाँ पे ओनली सी प्रेजेंट है इसलिए क्या होगा, व्हाइट होगा। ये सी एंड पी दोनों प्रेजेंट है, purple colour, C and P दोनों हैं, ये पर्पल कलर। यहाँ पे पी है तो भी, तो इसलिए व्हाइट हुआ, ओनली पी है तो व्हाइट हुआ। यहाँ पे सी और पी दोनों हैं, ये क्या हो गया, पर्पल। यहाँ पे सी है ओनली, यहाँ पे ओनली पी है, यहाँ पे सी पी दोनों नहीं है तो भी व्हाइट होगा। तो यहाँ पे एक चीज है कि सी और पी दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हैं, दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हैं, मतलब सी एंड सी रहेगा तो भी व्हाइट बनेगा, पी रहेगा तो भी व्हाइट बनेगा, स्मॉल सी स्मॉल पी रहेगा तो भी व्हाइट बनेगा। लेकिन जब दोनों साथ में आएँगे तो क्या बनता है, डिफरेंट कलर बनता है, पर्पल। यहाँ पे अगर आप रे-, रेशियो देखोगे, जीनोटिपिक रेशियो देखोगे तो आपको क्या दिखेगा, Nine raise to seven. Mendel के अकॉर्डिंग डायहाइब्रिड क्रॉस में क्या होना चाहिए? Nine raise to three raise to three raise to one होना चाहिए, बट ये क्या है आपका? Nine raise to seven. अब आपको यहाँ ये चीज समझना है कि capital C and capital P का रोल क्या होता है, वेरिएशन कैसे होता है, कैसे वो रोल, कौन सा रोल वो प्ले करता है। अब कॉम्प्लीमेंट्री जीन में हम लोग समझेंगे थोड़ा सा क्या होता है, कैसे एक्शन होता है। जीन होता है वो रिस्पॉन्सिबल किसके लिए होता है? जीन मतलब DNA, DNA gene to mRNA बनता है, एमआरएनए टू प्रोटीन बनता है, ठीक है। प्रोटीन बन गया, कॉम्प्लीमेंट्री जीन एक्शन। तो मतलब कोई भी जीन रिस्पॉन्सिबल होता है, जीन अलील, हम लोग सी पी की जो बात कर रहे हैं, कैपिटल सी कैपिटल पी या स्मॉल सी स्मॉल पी, ये सब क्या है? जीन है। एंड ये जीन रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए? प्रोटीन प्रोडक्शन के लिए, मतलब एंजाइम बनाते हैं। मतलब क्या बनाते हैं ये? एंजाइम बनाते हैं, ये एंजाइम बना रहे हैं। तो interaction arise because the two gene encoded protein, मतलब दो जीन हैं जो प्रोटीन को इनकोड कर रहे हैं, प्रोटीन का कोडिंग है उनके अंदर, ठीक है। That participate in a sequence in a biochemical pathway, and वो बायोकेमिकल पाथवे में रोल प्ले करते हैं। अब क्या होता है, प्रिकर्सर दिख रहा है आपको, हम लोग ने यहाँ पे देखा था फ्लावर की बात की थी। फ्लावर में क्या होगा? कलर होगा। फ्लावर में कलर होता है, कलर के लिए केमिकल रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। अब देखते हैं एंजाइम सी, इसको प्रोड्यूस कौन करता है? Capital C, okay. Enzyme P, इसको कोड कौन करता है? Capital P gene. Cooperate to make a product, therefore they complement one another. मतलब ये दोनों कोऑपरेट करके कौन सा कलर बनाते हैं? पर्पल कलर बनाते हैं। अब देखते हैं हम लोग जीनोटाइप, दो टाइप के जीनोटाइप हो सकते हैं, कैपिटल सी कैपिटल सी, एक small capital C small C. C present है, दोनों, दोनों में से कोई भी कंडीशन होगा तो वो एंजाइम सी बनाएगा यहाँ पे, वो एंजाइम सी प्रिकर्सर पे एक्ट करेगा, प्रिकर्सर पे एक्ट करेगा एंड प्रिकर्सर पे एक्ट करने के बाद इंटरमीडिएट प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। क्या होता है? इंटरमीडिएट प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है।
ठीक है। इंटरमीडिएट प्रोडक्ट मतलब कलरलेस, मतलब क्या हो गया, व्हाइट, मतलब क्या हो गया, व्हाइट। एंड देन उसके ऊपर ये दोनों में से देखो, दोनों capital P capital P capital P small P, दोनों में से कोई एक कंडीशन होगा, तो कैपिटल पी दोनों कंडीशन में प्रेजेंट है, तो एंजाइम पी जो है इसका, जो एंजाइम पी बनाएगा वो क्या करेगा आपका, ये इंटरमीडिएट जो प्रोडक्ट था उसके ऊपर एक्ट करेगा, देन वो एक्ट करने की वजह से फिर देन ये पर्पल पिगमेंट का फॉर्मेशन होगा एंड प्रोडक्ट बनेगा आपका। एंड वो जो प्रोडक्ट बनाते हैं एंथोसाइनिन बोलते हैं उसको। अब एक कंडीशन ले लो, ये प्रेजेंट नहीं है, यहां पे स्मॉल पी स्मॉल पी है, तो क्या होगा, खाली कैपिटल सी कैपिटल सी, मतलब कोलैबोरेशन कैसे होगा, capital C capital C small P small P, तो वाइट ही बन रहा है तो ये पूरा वाइट बनेगा। इमेजिन करो ये कंडीशन नहीं है, स्मॉल सी स्मॉल सी है, तो ये क्या बनेगा, small C small C capital P capital P. अब यहां पे दोनों एंजाइम, जब तक दोनों एंजाइम रहेंगे, जब दोनों एंजाइम साथ में रहेंगे तभी पिगमेंट बनेगा, अगर एक ही एंजाइम है तो नहीं होगा। तो यहां पे क्या होगा आपका, अगेन व्हाइट कलर बनेगा। अगर दोनों नहीं है, स्मॉल सी स्मॉल पी है, तो भी आपका क्या बनेगा, व्हाइट बनेगा। समझ में आया? तो इसलिए ये सी एंड पी दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, इसको बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री जीन। समझ में आया? C F two generation, capital C capital C small P small P small C small C capital P capital P, ये हुआ आपका बिकॉज कैपिटल सी और कैपिटल पी, कैपिटल सी और कैपिटल पी दोनों प्रेजेंट हैं, दोनों के कॉम्प्लीमेंट्री से क्या होगा, पर्पल कलर बन गया। ठीक है, देन इसका गैमेट बनेगा capital C capital P capital C small P small C capital P small C small P, again यहां पे capital C capital P capital C small P small C capital P small C small P, ये कैपिटल पूरा आ गया, ये capital C capital capital C capital C capital P, okay, again purple colour आएगा बिकॉज सी एंड पी दोनों प्रेजेंट है, यहाँ पे भी सी एंड पी दोनों प्रेजेंट है, यहाँ पे भी सी एंड पी दोनों प्रेजेंट है, यहाँ पे सी एंड पी, या इसके अंदर यहाँ पे ओनली सी प्रेजेंट है इसलिए व्हाइट हुआ, यहाँ पे ओनली कैपिटल सी प्रेजेंट है इसलिए क्या हुआ, व्हाइट हुआ, यहाँ पे कैपिटल पी प्रेजेंट है, यहाँ पे कैपिटल पी प्रेजेंट है, यहाँ पे कैपिटल सी प्रेजेंट है, यहाँ पे क्या है, कैपिटल पी। तो ये सब वाइट होंगे एंड ये सब क्या होंगे आपके, पर्पल कलर होंगे। तो रेशियो देखो क्या आता है, चार पाँच छः सात आठ नौ, nine raise to seven. Again Mendel का एक्सेप्शन है। ये सब हम लोग पॉलीजेनिक में पढ़ रहे हैं, जीन इंटरेक्शन में पढ़ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मल्टीपल जीन एक ही कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। यहां पे किसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे, ये फ्लावर के कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल थे। अब देखते हैं डुप्लीकेट जीन। डुप्लीकेट जीन क्या होता है, डुप्लीकेट, ठीक है। When dominant allele of both gene loci, मतलब locus, locus produce the same phenotype without cumulative effect, मतलब कोई भी इफेक्ट, क्यूमुलेटिव इफेक्ट नहीं होता एंड सेम फिनोटाइप प्रोड्यूस करते हैं। In, in that case the ratio become fifteen raise to one instead of nine raise to three raise to one. मतलब nine raise to three raise to one होना चाहिए, उसकी जगह पे क्या होता है, ये रेशियो फिफ्टीन रेज टू वन होता है डुप्लीकेट जीन में। याद रखना आप लोग, डुप्लीकेट जीन में फिफ्टीन रेज टू वन होता है। Duplicate gene interaction occurs in the shepherd purse plant, ये प्लांट्स में होता है, याद रखना, नेम इंपॉर्टेंट है डुप्लीकेट जीन के लिए, आईएमपी, ठीक है। चलो आगे देखते हैं हम लोग डुप्लीकेट जीन के बारे में हम लोग देखेंगे। The dominant allele of both the gene produce the same phenotypic effect giving the ratio fifteen raise to one. At least one of the dominant allele is necessary for the phenotypic ratio. मतलब दोनों पेयर में से, मतलब चारों जीन में से कोई एक डोमिनेंट, मतलब एक आपका डोमिनेंट जीन प्रेजेंट होना चाहिए। जैसे ये चारों डोमिनेंट हैं, यहाँ पे दो डोमिनेंट है, यहाँ पे एक डोमिनेंट है, यहाँ पे दो डोमिनेंट है, यहाँ पे एक डोमिनेंट है। गिव वन फिनोटाइप्स, मतलब ये सबके सब मिलके एक ही फिनोटाइप्स देते हैं। In the absence of all the dominant gene, जब चारों डोमिनेंट जीन नहीं रहेंगे, मतलब चारों रेसेसिव, मतलब ए ए बी बी ऐसे, only in case of A A B the recessive phenotype will be expressed. मतलब अगर एक भी डोमिनेंट जीन रहेगा मल्टी इसमें पॉलीजेनिक इंटरेक्शन में, तो वो आपका वो कैरेक्टर एक्सप्रेस करेगा। The duplicate gene are also called as a pseudo alleles. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सूडो अलील बोलते हैं। चलो देखते हैं कैसे होता है।
ये capital T, capital T, capital V, capital V, ये ट्रायंगुलर शेप के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। Small T, small T, small V, small V ovate के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। यहाँ पे हाइब्रिड बना, capital T, small T, capital V, small V, ये आपको कैपिटल टी और कैपिटल वी दोनों हैं, दो डोमिनेंट है, तो क्या हो गया, ट्रायंगुलर होगा। अगेन हम इसका गैमेट बनाएंगे, चार gamete, capital T, capital V, capital T, small V, small T, capital V, small T, small V, same capital T, capital V, capital T, small V, small T, capital V, small T, small V. अब जब हम इसका क्रॉसिंग करेंगे तो ये चारों डोमिनेंट हैं, तो क्या हो गया, ट्रायंगुलर शेप। तीन डोमिनेंट है तो भी ट्रायंगुलर शेप, दो डोमिन, तीन डोमिनेंट है यहाँ पे ट्रायंगुलर शेप, दो डोमिनेंट है ट्रायंगुलर शेप, तीन डोमिनेंट है ट्रायंगुलर शेप, दो डोमिनेंट है ट्रायंगुलर शेप, दो डोमिनेंट है ट्रायंगुलर, एक डोमिनेंट है तो भी ट्रायंगुलर शेप बना, थ्री डोमिनेंट है अगेन ट्रायंगुलर, टू डोमिनेंट है अगेन ट्रायंगुलर, दो डोमिनेंट है ट्रायंगुलर, एक डोमिनेंट है ट्रायंगुलर, दो डोमिनेंट है ट्रायंगुलर, एक डोमिनेंट है ट्रायंगुलर, एक डोमिनेंट है ट्रायंगुलर। यहाँ पे कोई भी डोमिनेंट नहीं है, इसलिए ये ओवेट बना। समझ में आया कि नहीं? मतलब डुप्लीकेट जीन, एक जीन रहे दूसरा जीन नहीं प्रेजेंट है तो भी, मतलब दो डोमिनेंट थे, एक कैपिटल टी था और एक कैपिटल वी था, <coughs> दोनों में से कोई भी एक ये प्रेजेंट है तो भी वही शेप होगा, ये प्रेजेंट है तो भी वही शेप होगा, दोनों साथ में प्रेजेंट है तो भी वही शेप होगा। मतलब क्या हो गया, डुप्लीकेट, दोनों एक दूसरे के डुप्लीकेट हैं। एंड इसका रेशियो कभी भी फिफ्टीन रेस टू वन आएगा। अब आते हैं हम लोग आपके नेक्स्ट टॉपिक पे, एपिस्टेसिस किसको कहते हैं। हम लोग क्या देखेंगे, एपिस्टेसिस देखेंगे अब हम लोग। Epistasis is a form of gene interaction in which one gene masks the phenotypic expression of another. मतलब एक घर है, एक समझ लो एक क्रोमोसोम है, ठीक है, ये आपका दूसरा क्रोमोसोम है, इस पे एक अलील है, अलील ए, ये है अलील बी। अब क्या हो रहा है कि इमेजिन करो कि ये एक बड़ा भाई है, ये क्या है, एक बड़ा भाई है और ये छोटा भाई है। मम्मी घर पे नहीं है और मम्मी ने बोला है कि बड़े भाई को बोला है कि आपको छोटे भाई का ख्याल रखना है, छोटे भाई का ख्याल रखना है। तो ये क्या करेगा, इसको दबा के रखेगा, घर से बाहर नहीं निकलना है, ऐसे बैठना है, ऐसे काम करना है, टाइम पे खाना खाना है, मतलब ये इसको सप्रेस करके रखेगा। तो ये जो सप्रेस करता है ये होता है इपिस्टेटिस होता है, और जो सप्रेस होता है उसको हाइपोस्टेटिस बोलते हैं। देखते आगे, there are no, there are no new phenotype, यहाँ पे कोई नया फिनोटाइप नहीं आता है। हम लोग डॉ-, देखो कंफ्यूज मत होना, डोमिनेंट और रिसेसिव वाला हम लोग इसके और इसके इंटरेक्शन के बीच में देखते थे, दो अलील होमोजाइगस सेम लोकेशन वाले भी देखते थे। यहाँ पे हम लोग एक ही क्रोमोसोम के ऊपर देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे there are no phenotype produce by this type of gene interaction, मतलब इस घर में खाली बड़ा भाई दिखेगा, बड़े भाई का राज है। किसका है? बड़े भाई का राज है, ठीक है। अब एक दूसरी फैमिली है, यहां पे भी एक है ए और एक स्मॉल बी। क्या होता है कि ये दोनों का, इन दोनों के साथ, इन दोनों ने मिलके इसको छोटे वाले को मारा, इन दोनों ने मिलके ये छोटे वाले को मारा, देन ये बड़े भाई के पास गया, तो ये दोनों भाई मिलके आएंगे इनके साथ झगड़ा करने के लिए, तो ये दोनों मिलके वापस इनको मारेंगे, ठीक है। ये टर्म याद रखना, जो मैंने स्टोरी अभी बताई उसको याद रखना आगे। The allele that are masking the effect are called epistasis. जो डोमिनेंट होता है, जो मास्क कर रहा है, उसको कवर कर रहा है, उसको क्या बोलते हैं? इपिस्टेटिस बोलते हैं। And the allele whose effect is being masked are called as a hypostatic allele. समझ में आया? जो मास्क हो रहा है वो हाइपोस्टैटिक होता है, जो, जो कर रहा है उसको इपिस्टैटिक बोलते हैं। देखते हैं अब, देखो डोमिनेंस एंड इपिस्टेटिस दोनों के बीच में फर्क क्या होता है। डोमिनेंस जो होता है वो ऐसे, ये दो क्रोमोसोम हैं, ये दोनों के इंटरेक्शन के ऊपर डिपेंड करता है, ये दोनों के। और इपिस्टेटिस जो होता है वो एक ही क्रोमोसोम पे इसके और इसके इंटरेक्शन पे डिपेंड करता है। Involve intra allelic gene interaction, एक अलील यहाँ है, एक अलील यहाँ है। Involve inter allelic gene interaction, एक ही क्रोमोसोम पे है। One allele hide the effect of other allele at the same gene pair. ये दोनों में से अगर जो एक डोमिनेंट है, अगर ये डोमिनेंट है तो इसकी कैरेक्टर को हाइड कर लेगा। ये one gene hide the effect of other gene at different gene loci, gene locus. Okay, loci मतलब एक ही यहाँ पे लोकेशन, दो एक ही क्रोमोसोम पे अलग-अलग लोकेशन पे, तो ये जीन जो है इसको मास्क कर लेगा, बाहर वाले को नहीं करेगा, इसको ही करेगा। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। अब आया रेसेसिव इपिस्टेटिस। अब क्या हुआ देखो, अब हम लोग इस पे जाते हैं पीछे। ये दोनों रेसेसिव हैं, ये दोनों ने मिलके ये इसका यहाँ पे ये डोमिनेंट भले है, ये डोमिनेंट भले था तो भी इसको क्या कर दिया ये लोग ने, मास्क कर लिया, मतलब जीत गए ना, मतलब इसको इसके कैरेक्टर को ये दोनों ने मिलके इसको सप्रेस कर दिया। रेसेसिव थे, दोनों रेसेसिव थे, बट दोनों ने मिलके क्या कर दिया, इसको सप्रेस कर दिया। चलो देखते हैं, माइस का एग्जाम्पल लिया है, माइस का एग्जाम्पल लिया है। हम लोग ने देखा था ए ए सी सी अगाउटी हुआ, और ये जो है small C small A small A small C small C क्या है आपका, ये अल्बिनो है। ओके, ऑल अगाउटी बनेगा। एंड देन जीनोटाइप्स आपका क्या बनता है, अगर कैपिटल सी कैपिटल ए है अगाउटी बनेगा, capital small A small A और कैपिटल सी है तो ब्लैक बना, और आपका स्मॉल ए स्मॉल सी है अल्बिनो बना। ये अल्बिनो बन रहा है, ठीक है, अल्बिनो, बट ये सी के अंदर इतना पोटेंशियल है, सी के अंदर इतना पोटेंशियल है दोनों के अंदर, ये कैपिटल ए वाला जो अगाउटी था, डोमिनेंट था, इसको ये लोग ने क्या कर दिया, सप्रेस कर दिया और अल्बिनो आ गया। यहाँ पे ratio nine raise to three raise to four बनता है एफ टू रेशियो में। ठीक है, चलो देखते हैं आगे।
अब यहाँ पे आपको अच्छे से समझेगा। अगाउटी, अगाउटी, ठीक है, फोर गैमेट बने, capital A capital C, small A capital C, capital A small C, small A small C, यहाँ पे भी वही बना, ठीक है, चार बन गया, capital A capital C, agouti, दिख रहा है, अगाउटी, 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 ये आपका कौन सा बना है, ब्लैक, ठीक है, ये भी अगाउटी बना, ये भी ब्लैक बना, अगाउटी, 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 ब्लैक, ठीक है। अब देखो स्मॉल सी, ये कैपिटल ए को पूरा का पूरा सप्रेस कर रहा है, स्मॉल सी स्मॉल सी ये पूरा का पूरा सप्रेस कर रहा है, ये पूरा का पूरा इसको सप्रेस कर रहा है, ये तो है ही रेसेसिव। तो क्या हो गया यहाँ पे, चार अल्बिनो बनेगा, तीन ब्लैक बनेगा, नाइन अगाउटी बनेगा। तो यहाँ पे रेशियो क्या है, nine raise to three raise to four. Again ये मेंडल का एक्सेप्शन है, मेंडल का एक्सेप्शन है कि नहीं है? मेंडल का nine raise to nine raise to three raise to three raise to one होता है, यहाँ पे क्या हो रहा है, nine raise to three raise to four हो रहा है, है कि नहीं है? ठीक है, चलो आगे देखेंगे हम लोग। अब डोमिनेंट एपिस्टेटिस, देखो ये क्या होता है, हम लोगों ने रेसेसिव देखा, अब हम आगे देखेंगे dominant. Dominant allele, example A of one gene hide the effect of allele of another gene B and express itself phenotypically. The B allele, capital B allele hypostatic हो गया, क्योंकि ए उसको एपिस्टेटिस है, तो वो, वो क्या होगा आपका, बी जो होगा हाइपोस्टैटिक होगा, will express only when gene locus A contains two recessive A A allele. मतलब ये बी वाला जो है वो तभी अपना एक्सप्रेशन देगा जब यहाँ पे दोनों ए ए होंगे। अगर एक ए भी है तो भी ये अपना कैरेक्टर नहीं बता पाएगा।
Thus the genotype, यहाँ पे A A B B, A B और ए ए बी बी और A A B produce the same phenotypes. ये चारों क्या करेंगे, एक ही फिनोटाइप प्रोड्यूस करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ए जो है वो बी को, कैपिटल बी को मास्क कर रहा है और ये ऑलरेडी रेसेसिव है, ये डोमिनेंट है। Genotype B B to additional phenotype, ये जो है दो अलग एडिशनल फिनोटाइप बनाएँगे। This type of dominant epistasis modify the classical, classical ratio of nine raise to three raise to into twelve raise to three raise to one. Okay, चलो आगे देखेंगे हम लोग, समझेंगे थोड़ा सा। डोमिनेंट एपिस्टेटिस का एग्जाम्पल समझते हैं। Cucurbita pepo, fruit colour in summer squash का एग्जाम्पल है। Okay, capital W capital W cap, small Y small Y, ये किसके लिए है? व्हाइट फ्रूट के लिए है। ये किसके लिए है? Small W small W capital Y capital Y, ये किसके लिए है? येलो के लिए है। ठीक है, हाइब्रिड आया capital A small A capital B small B. अब आप अगर यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो कैपिटल ए भी है, कैपिटल बी भी है, बट ये वाइट हो रहा है। क्यों? क्योंकि ए जो है बी को मास्क कर रहा है, है कि नहीं है? मतलब ये दोनों मिलके इसको मास्क कर रहे हैं। अब यहाँ पे गैमेट बनेगा, एक गैमेट, दो गैमेट, तीन, चार, ठीक है, दिख रहा है चार गैमेट। कैपिटल यहाँ पे ए ए बी बी लिया है, सॉरी यहाँ पे ऐसे होना चाहिए डब्लू स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल वाई, ये पूरा है, क्या होगा, ये इसको मास्क कर रहा है, ठीक है, ये इसको मास्क कर रहा है, ये डब्ल्यू इसको पूरे को मास्क कर रहा है, ये पूरा इसको मास्क कर रहा है, ये पूरा इसको मास्क कर रहा है, है ना। तो ये कि सबके सब क्या होंगे, वाइट होंगे। ये जब आएगा, ये है, ये रिसेसिव फॉर्म में है, तो ये क्या हो गया आपका, येलो, ये क्या है आपका, येलो, ये क्या है आपका, येलो। अब सब स्मॉल है तब क्या होगा आपका, क्योंकि capital Y capital Y responsible था किसके लिए, ग्रीन के लिए रिस्पॉन्सिबल था, ठीक है, सॉरी येलो के लिए रिस्पॉन्सिबल था। तो ये जब नहीं आएगा, जब स्मॉल होगा तब जाके ग्रीन होगा। तो यहाँ पे रेशियो क्या होता है, 12 white, 3 yellow and 1 green. देखो dominant allele at the W locus suppress the expression of any allele at the Y locus. समझ में आया? चलो अब हम देखते हैं पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस क्या होता है। क्या होता है पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस? आपने कभी देखा है कि मतलब poly means many, many gene, मतलब बहुत सारे जीन रिस्पॉन्सिबल होते हैं एक ही कैरेक्टर के लिए। यहाँ पे दो टाइप होता है, एक होता है मोनोजेनिक, एक होता है पॉलीजेनिक। मोनोजेनिक मतलब एक ही, एक ही जीन रिस्पॉन्सिबल होता है एक कैरेक्टर के लिए। पॉलीजेनिक मैनी जीन रिस्पॉन्सिबल होता है एक कैरेक्टर के लिए। जो हम लोग ने डोमिनेंट एंड रेसेसिव वाला पार्ट पढ़ा, डोमिनेंट रेसेसिव वाला पार्ट हम लोग ने देखा है, उसमें क्या होता है कि एक ही जीन या तो डोमिनेंट होगा या तो रेसेसिव होगा। पॉलीजेनिक में ऐसा नहीं होता, पॉलीजेनिक में वेरिएशन होता है। पॉलीजेनिक में क्या होता है, वेरिएशन होता है। मतलब जैसे हाइट को ले लो तो इंडिया में हाइट जो होता है five point, five point five होता है, किसी का हाइट 4.9, 5, 5.1, 5.2, 5.3, 5.4 ऐसे हाइट होता है, बढ़ता है। फिर उसके बाद कम भी होता है, 5.3, 5.2, 5.1 ऐसे हाइट होता है। तो ये वे-, मतलब कंटिन्यूसली हो रहा है, तो वेरिएशन है, हाइट बढ़ रही है, कम हो रही है, तो मतलब उसके लिए जीन रिस्पॉन्सिबल है। तो कभी भी आगे देखेंगे हम लोग, Polygenic inheritance occurs when one characteristic is controlled by two or more gene. Often the gene are large in quantity but small in effect. Effect एक ही कैरेक्टर के लिए हो रहा है, क्वांटिटी लार्ज है बट इफेक्ट क्या हो रहा है, एक ही हो रहा है, स्मॉल इफेक्ट होता है। Polygenic inheritance pattern normally follow a normal. Normal क्या होता है, बेल शेप होता है ऐसे, okay, and distributive curve, it shows the continuous variation. इसको हम बोलते हैं कंटिन्यूअस VARIATION। VARIATION कंटिन्यूअस आ रहा है। मोनोजेनिक में क्या होता है, जैसे विडो पिक, हेयर का विडो पिक, ये जो होता है ऐसे हेयर होते हैं ना किसी के, उसको विडो पिक बोलते हैं। ये फ्लैट हेयर बोलते हैं इसको, जिसका ऐसे होता है, फोरहेड पे हेयर ऐसे होता है फ्लैट। इसमें क्या होता है, या तो विडो पिक होगा या तो फ्लैट होगा, दोनों में से कोई एक होगा। तो ये क्या होता है, डिसकंटिन्यूअस होता है। यहाँ पे ऐसा नहीं है। हाइट का एग्जाम्पल दिया ना, स्किन का पिगमेंटेशन, स्किन का कलर, स्किन का कलर जो होता है वेरी करता है कि नहीं। इंडिया में कलर अलग होता है, फॉरेन यूएस चले जाओ वहाँ के लोगों का स्किन कलर अलग होता है, साउथ अफ्रीका चले जाओ वहाँ अलग होता है, निग्रो ब्लैक होते हैं पूरा। तो स्किन कलर में वेरिएशन आता है, वेरिएशन आता है तो वो कंटिन्यू वेरिएशन उसको हम बोलते हैं। चलो देखते हैं हम पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस क्या होता है, आपके NCERT में क्या लिखा हुआ है। अभी तक जो हम लोग ने देखा सब पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस के बारे में हम लोग ने देखा है। Mendel study mainly describe those trait that have distinct alternative form such as a flower color which are either purple or white, Mendel के according. But if you look around you will find there are many traits which are not so distinct in their occurrence and are spread across a gradient. मतलब वो ग्रेडियंट के अकॉर्डिंग बढ़ते हैं, ऐसे बढ़ते हैं। For example in, in human we don't just short people, छोटे लोग ही नहीं होते, एज टू डिस्टिंक्ट अल्टरनेटिव, मतलब एक, एक छोटा है तो दूसरा एकदम बड़ा है, टॉल है, ऐसा है क्या हाइट में? मतलब एक एकदम छोटा टिंगू है और एक एकदम लंबा लंबू है, ऐसा है नहीं है ना। वेरी कर रहा है कि नहीं हाइट? एक ही सोसाइटी में डिफरेंट हाइट के लोग रहेंगे, वेरिएशन हो रहा है। Whole range of possible height, सिर्फ टॉल और शॉर्ट, टॉल और शॉर्ट।
Such trait generally control by three or more gene. इसको कंट्रोल करने के लिए कितने जीन लगते हैं? थ्री और more gene, and are thus called as a polygenic trait. दो जीन ट्रेट का कंट्रोल करता है तो, तो डोमिनेंट एंड रेसेसिव वाले पार्ट में होता है, ठीक है। यहाँ पे थ्री और more gene. Beside the involvement of multiple gene, polygenic inheritance also take into account the influence of environment. And ये जो पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस होता है इसके ऊपर एनवायरनमेंट का इन्फ्लुएंस होता है। समझ में आया कि नहीं? एनवायरमेंटल फैक्टर भी रिस्पॉन्सिबल होता है। पॉलीजेनिक ट्रेट आप देख रहे हो, मैंने आपको दो अलग-अलग एग्जाम्पल दिए हैं। एक तो आपको स्किन कलर का एग्जाम्पल दिया है, दिखाया मैंने, यहाँ पे दिख रहा है ये कलर थोड़ा सा ये फेयर हो रही है, यहाँ पे थोड़ा सा और कलर चेंज हो रहा है, यहाँ पे और चेंज हो रहा है, यहाँ पे और चेंज हो रहा है, यहाँ पे चेंज हो रहा है, वेरिएशन आ रहे हैं सबके सब स्किन कलर, मतलब दिख रहा है वेरिएशन आपको। और आईज कलर, आँखों का कलर दिख रहा है आपको, डिफरेंट कलर के आईज होते हैं लोगों के, है ना, होते हैं कि नहीं होते हैं? Trait that control by two or more gene, this trait often show a great variety of phenotype. For example, eye color is controlled by three different gene respectively, all being expressed in a different way. And वो तीनों अलग-अलग वे में एक्सप्रेस करते हैं, एंड वो एक्सप्रेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आइज का कलर क्या होगा। एक्सप्रेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि उनका कलर क्या होगा। ठीक है, चलो आगे देखेंगे। पॉलीजेनिक एंड पेलियोट्रॉपिक दोनों का कंपैरिजन करेंगे। Polygenic genetic trait affected by many gene, मतलब बहुत सारे जीन, जीन वन, जीन टू, जीन थ्री, जीन फोर, ये एक ही इफेक्ट दे रहे हैं। Skin colour, eyes colour, height, उसमें leg bone height and torso height होता है। समझ में आया कि नहीं? तो ये एग्जाम्पल है पॉलीजेनिक के। पेलियोट्रॉपिक में क्या होता है, एक ही जीन है, इफेक्ट अलग-अलग दे रहा है। ये जीन है, ये पेलियोट्रॉपिक एग्जाम्पल। ये क्या है आपका इफेक्ट।
ठीक है, देखो यहाँ पे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया, यहाँ पे 4.9, 5, 5.1, 5.2, 5.3, 5.4, 5.5, 5.6, 5.7, 5.8, 5.9, 5.10, 5.11, 6, 6.1, 6.2, 6 3, 6 4, 6 5, ये हाइट है फिट। अगर आप देखोगे तो ये ग्राफ देखो आपका कैसे जा रहा है यहाँ से। इंडिया में जो एवरेज हाइट होती है लोगों की वो कितनी होती है, 5.6 होती है एवरेज हाइट जो है, दिख रहा है आपको? तो ये कंटिन्यूअस वेरिएशन दिख रहे हैं कि नहीं हाइट में, ये कंटिन्यूअस वेरिएशन है। पॉपुलेशन वाइज देखा गया है, पॉपुलेशन वाइज सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किसका है, 5.6 वालों का है। सबसे कम किसका है, आपको देखोगे यहाँ पे कम आ रहे हैं, ये रेंज कम है, ये रेंज जो है वो सबसे ज़्यादा है। समझ में आया? चलो देखते हैं। Human skin colour is another classic example for this. In polygenic trait, the phenotypic ref-, reflect the contribution of each allele. The effect of each allele is additive. To understand this better, let us assume that three gene A, B, C, A, B, C control skin color. Skin color को कंट्रोल कर रहे हैं in human with the dominant form. ये क्या है आपके, यहाँ पे लिखते हैं हम लोग डोमिनेंट, ठीक है। A, B and C are responsible for dark color, ठीक है, skin color, and recessive A, B, C is light color, मतलब फेयर एकदम वाइट, ठीक है। अब the genotype with all dominant allele, अगर जीनोटाइप ऑल डोमिनेंट रहेंगे तो A, A, B, B, C, C, तो क्या होगा, डार्क होगा, have the darkest skin color and that with the all recessive allele, और सब के सब रेसेसिव रहेंगे तो क्या होगा, will have the lightest skin colour. समझ में आया? एकदम गोरा, एकदम फेयर, फॉरेनर होते हैं ना वैसे दिखेंगे, और ये डार्क निग्रो दिखेंगे, ठीक है। As expected the genotype with three dominant allele and three recessive allele will have a intermediate skin color. अब क्या हो रहा है कि capital A, capital A, capital B, capital B, capital C, capital C, dark negro था, यहाँ पे small A, small A, small B, small B, small C, small C, crossing किया, capital A, small A, capital B, small B, capital C, small C. ये क्या हो गया? अब देखो यहाँ पे पूरा का पूरा डार्क, यहाँ पे पूरा का पूरा लाइट कलर था, यहाँ पे दोनों का इंटरमीडिएट बनेगा, मतलब ये जीन का भी एक्सप्रेशन हो रहा है, ये तीनों जीन का तो हो ही रहा है, प्लस ये जीन का भी एक्सप्रेशन हो रहा है। ये अपना कलर देंगे, ये अपना कलर देंगे, तो डार्क कलर वाला जीन एक्शन लेगा और लाइट कलर वाला जीन भी एक्शन लेगा, तो यहाँ पे जीन इंटरेक्शन हो रहा है, तो ये क्या बनता है आपका, इंटरमीडिएट बनता है। In this manner the number of each type of allele, each type of allele in the genotype would determine the darkness or lightness of the skin in individual. कितना रेसेसिव वाला जीन प्रेजेंट है, कितना डोमिनेंट वाला जीन प्रेजेंट है, उसके ऊपर स्किन कलर डिसाइड होता है। ज्यादा डोमिनेंट वाला रहेगा तो ज्यादा डार्क कलर रहेगा, ज्यादा रेसेसिव वाला रहेगा ज्यादा लाइट कलर रहेगा। कंप्लीट पूरा का पूरा रेसेसिव है तो एकदम लाइट रहेगा, पूरा का पूरा डोमिनेंट है तो पूरा का पूरा क्या होगा, डार्क कलर होगा। In 1908, from the work of the Swedish geneticist Nelson Ehl, who studied quantitative trait in wheat, he mated pure breeding red Karnal strain. One second. Red mated pure red, uh, Karnal strain with pure breeding white. One second.
नाउ पॉलीजेनिक का एक और एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे कि आपको फिर तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। स्किन कलर तो देखा हम लोग ने, तो हम लोग देख रहे हैं। In 1908 from the work of the Swedish geneticist Nilsson Ehle, name याद रखना आप लोग, who study the quantitative trait in wheat, wheat मतलब गेहूं। He mated pure breeding red kernel strain, मतलब गेहूं का जो दाना होता है, सीड होता है, उसका रेड कलर है, ऊपर जो कलर है वो रेड, कोटिंग जो है वो रेड कलर है। एक वो लिया, दूसरा प्योर ब्रीडिंग लिया जिसका पूरा का पूरा क्या था, वाइट था। जब दोनों को मिक्स किया, जब दोनों को मिक्स किया, द ऑफस्प्रिंग वर ऑल रेड। यहां पे स-, okay, pure breeding red kernel strain and pure breeding white kernel, offspring were all red, but the intensity of colour was much less that in the red parent. मतलब ये जो यहाँ पे भी रेड बना है, बट ये रेड कलर और ये रेड कलर में बहुत फर्क है। ये जितना डार्क रेड था उससे कम ये रेड है। क्यों? क्योंकि जेनेटिक मटेरियल। आगे देखेंगे, जैसे हम लोग ने नंबर ऑफ ए बी और सी कितना डोमिनेंट है, कितने नंबर ऑफ डोमिनेंट जीन है, उसके ऊपर स्किन कलर डिसाइड हो रहा था ना, वैसे ही यहाँ पे it seem as though the effect of the red allele in F one generation was being modified by the presence of white allele. मतलब रेड अलील कितना है और वाइट कितना है, उसके ऊपर रेड ज्यादा था, वाइट कम था, मतलब दो, ये पूरा का पूरा वाइट रहेगा, पूरा का पूरा रेड रहेगा। एक वाइट आ गया तो इसका रेड कलर थोड़ा सा कम हो जाएगा, दो वाइट आ गया इसका रेड कलर और कम हो जाएगा, तीन आ गया रेड का वाइट और कम हो जाएगा, मतलब दोनों का इंटरमीडिएट हो जाएगा। वाइट कितना जा रहा है इसके साथ में उसके ऊपर डिपेंड करता है। चलो देखते हैं, चार जीन है, आर वन आर वन एक है allele, R one R one, R two R two, यहाँ पे small R small R one, ये हो गया आपका, ये रिसेसिव वाइट वाला है, R one and R two recessive वाला जीन है, ये दो आए यहाँ पे और ये दो आए यहाँ पे, क्या हो गया आपका, मीडियम रेड होगा, क्योंकि आर डोमिनेंट है बट स्मॉल आर भी तो प्रोड्यूस कर रहा है, तो डोमिनेंट कंप्लीटली रिसेसिव नहीं है, ठीक है। अब देखो फिर इसका गैमेट बनेगा R one R two, R one small R two, small R one capital R two, small R one, हो गया।
ये चारों डोमिनेंट थे, डार्क रेड हो गया। अब एक रेसेसिव आया इसके साथ में मीडियम रेड, यहाँ पे एक रेसेसिव है मीडियम रेड, एक रेसेसिव है मीडियम रेड, ओके सॉरी एक रेसेसिव है medium dark red, medium dark red, यहाँ पे दो रेसेसिव है मीडियम रेड होगा, एक रेसेसिव है मीडियम डार्क रेड, दो रेसेसिव है मीडियम रेड, एक दो, दो रेसेसिव है मीडियम रेड, तीन रेसेसिव है लाइट रेड, एक रेसेसिव है मीडियम डार्क रेड, एक दो मीडियम रेड, एक दो मीडियम रेड, एक दो तीन लाइट रेड, एक दो मीडियम रेड, एक दो तीन लाइट रेड, एक दो तीन लाइट रेड, एक दो तीन चार क्या है, वाइट है। मतलब डोमिनेंट के अंदर कितना रेसेसिव आ रहा है, डोमिनेंट का जीन कितना है, पूरा का पूरा डोमिनेंट है तो पूरा एक्सप्रेशन देगा, पूरा का पूरा रेसेसिव है पूरा एक्सप्रेशन देगा, रेड एंड वाइट, ये डार्क रेड ये वाइट, बट रेसेसिव कितना ऐड होते जा रहा है एंड डोमिनेंट उतना अलग होगा, जित उतना अलग होगा उतना एक्सप्रेशन उसका कम होगा। ठीक है, समझा आपको? सी एग्जाम्पल आपके बुक का एग्जाम्पल है। एंड यहाँ पे जो रेशियो होता है one raise to four raise to six raise to four raise to one, ये फिनोटिपिक रेशियो है। अगेन मेंडल का एक्सेप्शन है, अगेन मेंडल का एक्सेप्शन है। ठीक है, तो आज हम लोग लेक्चर यहीं पे स्टॉप करते हैं एंड देन नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, thank you very much. I know आज का लेक्चर बहुत बड़ा था, बट ठीक है, सिलेबस भी ख़त्म करना है आप लोग का। Thank you very much.